हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं TelanganaStatePublicServiceCommission के बारे में। यहाँ पर Assistant Executive Engineers के लिए कुछ vacancies आउट हुई हैं जिनके बारे में हम बातचीत करेंगे। Applications are invited online from qualified candidates through the proforma application to be made available on commission's website. तो ये जो लिंक दिया गया है आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो इस लिंक से आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है और 15 अक्टूबर 2022 तक आप यहां Apply कर सकते हैं। For the recruitment to the post of Assistant Executive Engineers in various Engineering Services. तो सबसे पहले जो recruitment का नाम है A E E civil in P R and research and development department mission Bhagirath. तो 302 vacancies हैं, काफ़ी vacancies हैं। अगर किसी छात्र ने सिविल इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री की हुई है तो इस पोस्ट के लिए Apply कर सकते हैं। उसके बाद है A E E civil, same वही criteria, must possess a bachelor degree in civil engineering from a university in India established or incorporated under a central act or state act or an institution recognized by the University Grants Commission. ठीक है, नेक्स्ट है A E E civil in M A and U D P H, तो 147 vacancies हैं। सिविल इंजीनियरिंग में आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। Next A E E civil in T W D, 15 vacancies are available, bachelor degree होनी चाहिए आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में। उसके बाद जो भी डिटेल से बातें दी गई हैं वो तो आपको खुद पढ़नी ही है। A E E in I and CAD department 704 vacancies available हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से लोग Apply कर सकते हैं? जिन्होंने बैचलर डिग्री सिविल इंजीनियरिंग से की हो, जिन्होंने बैचलर डिग्री Mechanical से की हो, जिन्होंने बैचलर डिग्री इलेक्ट्रिकल से की हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से की हो, एग्रीकल्चर में किसी ने अगर बैचलर डिग्री की हुई है तो सब लोग यहाँ पर Apply कर सकते हैं। नेक्स्ट बात आती है A E E mechanical in I and CAD G W D, तो 3 vacancies अवेलेबल हैं।
तो Mechanical में अगर किसी ने बैचलर डिग्री की हुई है, स्पेशली मेंशन है कि बैचलर इन इंजीनियरिंग ही डिग्री होनी चाहिए, तो वो यहाँ पर Apply कर सकते हैं। फिर बात आती है A E E civil in T R and B, तो सिविल इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, 145 vacancies अवेलेबल हैं। फिर बात आती है A E E electrical in T R and B, 13 vacancies are available, must possess a bachelor degree in electrical engineering from a recognized university or institute. Total vacancies की बात कर लेते हैं तो 1540 vacancies यहाँ पर आउट हुई हैं, बहुत अधिक vacancies निकाली गई हैं TSPSC द्वारा। अब कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स यहाँ पर दिए गए हैं, वो आप भी चेक कर सकते हैं। Detailed notification with breakup of vacancies, age and scale of pay, communi-, uh, community, educational qualification and other detailed instructions along with essential qualification will be available at commission's website. तो ये इसका लिंक है, इस पर आप फॉर्म अपना फिल कर सकते हैं। ठीक है जी, तो इस तरीके से आपको चीज़ें ध्यान में रखनी है। Detailed notification will be available on 15 सितंबर 2022, यानी कि आज, आज से आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। ठीक है, तो आशा करते हैं आपको सब बातें क्लियर हो गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।